हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में बात होने वाली है केवल एक ही शेयर के बारे में, ठीक है। काफ़ी छोटा शेयर है, इसके पहले भी मैं इसको कवर यहाँ पे कर चुका हूँ, तो DISCLAIMER हमेशा रहेगा भाई, कोई रिकमेंडेशन तो रहता है नहीं, बट येस शेयर बाजार में अगर देखा गया इतने सारे कंपनियाँ देखने को मिल जाती है, तो उनमें अगर देखना ही है कि कौन कौन सी कंपनी को आप खुद से स्टडी कर सकते हो, तो वो शॉर्टलिस्ट करके मैं आपके सामने रख देता हूँ, ठीक है। उनमें से कुछ कंपनियाँ काफ़ी अच्छा करती है, कुछ कंपनियाँ नहीं भी करती है, कुछ कंपनियाँ जहाँ से शुरू किया अभी भी वहीं पे है, ठीक है। तो ये काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है। सो एक ऐसी छोटी कंपनी की हम लोग बात करने वाले जो लगातार अच्छा परफॉर्मेंस देते ही जा रही है, नंबर्स भी हम लोग को देखने को मिलते हैं एंड अभी बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स इस कंपनी को मिलते हुए देखने को मिल रहे हैं। सो देखा जाए तो कौन से इंडस्ट्री सेक्टर से बिलोंग करती है, तो इंफ्रा सेक्टर से। सो इंफ्रा सेक्टर के ऊपर आप सभी लोगों को पता ही है, आपको 20-25 वीडियोस मिल जाएंगे इसी चैनल के ऊपर। एंड हमेशा जैसे कि मैं कैटेगराइज करके बताता हूँ कि लार्ज कैप में कौन सा है भाई, तो लार्ज कैप में हम हमेशा L and T, then Adani group भी आ जाता है, अल्ट्राटेक सीमेंट आ जाता है, बड़े बड़े कंपनी, फिर mid cap में आ जाते हैं, फिर स्मॉल कैप में आ जाते हैं, फिर माइक्रो कैप में। तो आपको हमेशा वो stock छोटे कैटेगरी में देखने को यहाँ पे मिल जाता था। सो इंफ्रा से रिलेटेड काफ़ी अच्छा डेवलपमेंट भी चल रहा है, कैपेक्स भी अच्छा खासा देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। एंड भविष्य में भी इंफ्रा को ग्रो करना ही पड़ेगा, तभी जाके आपका जो सपना है डेवलप बनाना इंडिया को, वो यहाँ पे फुलफिल होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। तो इसी से रिलेटेड एक छोटी कंपनी जो आज आप देख सकते हो 1500 तक ये stock अभी हम लोग को जाते हुए देखने को मिल चुका है। सो कमाल का परफॉर्मेंस चल रहा है दोस्तों। कंपनी का नाम है H G infra engineering limited. Yes, आप देख सकते हो 5 दिन में 15, महीने भर में 52, 6 महीने में 83, साल भर में आप देख सकते हो 71, 5 साल में बहुत अच्छा किया है, लगभग 500% के करीब के रिटर्न है, ठीक है। पास्ट रिटर्न देखकर तो भाई फ्यूचर की कोई गारंटी होती नहीं है, बट येस इसके पहले भी हम लोग इसको बहुत बार कवर कर चुके हैं। अभी कोई ना कोई तो आएगा, वो कहेंगे सर आप पहले क्यों नहीं बताते, तो ऑलरेडी मैं इसके ऊपर बहुत सारे वीडियोस बना चुका हूँ स्टडी पर्पज़ के लिए। मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि हाँ भाई जाके खरीदो करके या फिर जाके बेचो करके, ठीक है। फिर वो रिकमेंडेशन हो गया, फिर वो कोई सेंस बनता ही नहीं है भाई। तो इसके लिए तो म्यूचुअल फंड है, आप वहाँ पे जाइए, वहाँ पे पैसा दीजिए। अगर आपको मार्केट खुद से सीखना है तो ये बोरिंग काम करने पड़ेंगे, बट काफ़ी लोग ये बोरिंग काम करना नहीं चाहते, शॉर्टकट मारना चाहते हैं एंड बाद में उनको वो चीज़ें मतलब बोलते हैं ना काफ़ी महंगी पड़ जाती है, ठीक है। सो अगर आपको ओल्ड वीडियो देखना है, ठीक है, इससे रिलेटेड कभी कभी चीज़ें कवर किए तो ऊपर लिंक दे देता हूँ आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में कि आपको क्यों बताया था कि स्टडी कीजिए करके, कि पोटेंशियल मैं हमेशा कहता हूँ एक ही चीज़ होती है कि हाँ भाई इसमें वो काबिलियत है कि इनको बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स मिल सकते करके, एंड अगर मिलेंगे तो आपको पता ही है वो फॉर्मूला कौन सा, रेवेन्यू बढ़ेगा, यस, फिर प्रॉफिट बढ़ेगा, फिर अर्निंग्स बढ़ेगा एंड पी रेशो हम लोग को नीचे आते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। तो कंपनी का पी एक ज़माने में काफ़ी हायर लेवल पे था, अभी चेक किया आपने पी कितना आ गया, केवल 19। कैसे आ गया नीचे? वही फॉर्मूला भाई, रेवेन्यू रॉकेट बन गया, प्रॉफिट बढ़ गया, अर्निंग्स बढ़ गया, तो पी नीचे आ ही जाता है, ठीक है। पी रेशो आप लोगों का फॉर्मूला पता होना चाहिए, share price divided by earning per share, तो अर्निंग पर शेयर बढ़ जाएगा तो ऑटोमेटिकली पी नीचे आ जाएगा, तो आप चेक कर सकते हो। तो ये इसके पीछे के कारण रहते हैं। तो एच जी इंफ्रा इंजीनियरिंग की अगर हम लोग बात करेंगे तो ऑब्वियसली इंफ्रा से रिलेटेड इनका यहाँ पे काम रहता है। ईपीसी में यहाँ पे काम करती है, इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट कंस्ट्रक्शन की बात करें, रोड मेंटेनेंस करने का, ब्रिज फ्लाईओवर्स के रिलेटेड, infrastructure कॉन्ट्रैक्ट्स वर्क से रिलेटेड सारी चीज़ें कंपनी यहाँ पे करती है। अगर आप इनके वेबसाइट के ऊपर विजिट मारोगे तो आपको बहुत सारा डिटेल्स भी देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, देखिए गंगा एक्सप्रेस वे की बात करें जो उत्तर प्रदेश से रिलेटेड है, देन उसी के साथ साथ रायपुर विशाखापट्टनम की अगर हम लोग बात करेंगे, उसी से के बाद अगर आप चेक करोगे रायपुर विशाखापट्टनम, अलग अलग हम लोगों को डिविजन्स देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं, ठीक है। दिल्ली से रिलेटेड भी बहुत सारे काम किए, दिल्ली मेट्रो से रिलेटेड इनको काम यहाँ पे मिला था, ठीक है। पूरा काम नहीं मिलता है, पार्ट पार्ट में यहाँ पे काम मिलता है। सो ये सारी चीज़ें आप लोगों को इनके वेबसाइट के ऊपर पढ़ने को यहाँ पे मिल जाएगी। देन कंपनी ने बताया भाई उनका विजन क्या है करके, ये चीज़ें पढ़नी होती है। विजन मतलब अंतिम गोल, ठीक है, उसको अचीव करने के लिए छोटे छोटे मिशंस होते हैं, वो क्या है, वो सारी चीज़ें आपने ज़रूर पढ़नी यहाँ पे चाहिए। देन नीचे नीचे अगर आप स्क्रॉल करोगे तो आपको और भी की हाईलाइट्स मिलेंगे कि इनको और तीन नए कॉन्ट्रैक्ट्स यहाँ पे मिल चुके हैं, प्रोजेक्ट्स मिल चुके हैं। बारह के ऊपर काम फिलहाल तो यहाँ पे जारी है, ठीक है। फोर्टी फाइव कॉन्ट्रैक्ट्स इनको मिले थे, फोर्टी फाइव प्लस वो कंप्लीट भी यहाँ पे हो चुके हैं, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा खासा बिजनेस इनका लगातार चलते हुए देखने को यहाँ पे मिलता रहता है। कंपनी से रिलेटेड कोई खबरें पढ़नी है लेटेस्ट न्यूज़ से रिलेटेड, तो यहाँ पे आप क्लिक करके सारे लेटेस्ट खबरें पढ़ सकते हो। कंपनी के क्लाइंट्स की अगर मैं बात करूँ, अभी इंफ्रा से रिलेटेड काम करती है और इंफ्रा में भी क्या है, रोड, देन ब्रिज, देन उसी के साथ साथ फ्लाईओवर्स, ये यूजुअली किसके कंट्रोल में आते हैं? क्या फ्लाईओवर आप प्राइवेटली जाके बांध सकते हैं? नहीं। तो इसीलिए आप देख सकते हैं कि आपको ज़्यादा सरकारी क्लाइंट्स इनके देखने को मिल जाएंगे। कोई रॉकेट साइंस नहीं है, इतना सिंपल सा दिमाग लगाने की बात है। तो आप देख सकते हैं, देखिए इनके क्लाइंट्स, देखिए पीडब्ल्यूडी किसका, राजस्थान के पीडब्ल्यूडी की बात करें, हाल ही में इसको इस पीडब्ल्यूडी राजस्थान से इनको ऑर्डर भी मिला था, इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया था, ठीक है। हाल ही में मतलब हो गया चार पाँच महीना तो हो ही गया। देन अगर आप देखोगे टाटा ग्रुप, ये भी इनका अच्छा खासा क्लाइंट देखने को मिल जाता है। देन उसी के साथ साथ अगर आप चेक करोगे और भी बहुत सारे आप लोगों को बड़े बड़े प्लेयर्स देखने को यहाँ पे मिल जाएंगे जो इनके अंदर यहाँ पे आ जाते हैं। जयपुर की अगर हम लोग बात करें डेवलपमेंट अथॉरिटी, ये इनका क्लाइंट है। एम की अगर हम लोग बात करें, ये इनका क्लाइंट है। पी डब्ल्यू डी अगर हम महाराष्ट्र की बात करें तो बहुत सारे, अगर आप आर वी एन एल, ये इन्हीं का क्लाइंट हम लोग को देखने को मिल जाता है। देन अगर आप चेक करोगे मॉर्थ की अगर हम लोग बात करें, देन उसी के साथ नाई की बात करें, ठीक है, नेशनल हाईवे से रिलेटेड, अदानी ग्रुप की अगर हम लोग बात करें, I R I R C T मतलब इंडियन रेलवेज की अगर हम लोग बात करें, ये सब इनके क्लाइंट्स। ये देखो दिल्ली मेट्रो आपको बोला था ना, आप चाहो तो गूगल करके भी देख लो, आपको इनसे रिलेटेड काफ़ी कॉन्ट्रैक्ट्स मिल जाएंगे। I R B की अगर हम लोग बात करें तो ये सारे इनके क्लाइंट्स देखने को मिल जाते हैं। सो डेफिनेटली आपका क्लाइंट अगर अच्छा रहेगा, मतलब पोर्टफोलियो अगर ऐसा क्लाइंट वाला रहेगा तो एक आपका इंप्रेशन अच्छा पड़ता है, खास करके छोटे कंपनी के लिए। बड़े कंपनी के लिए तो ठीक है भाई, नाम है, अभी एल एन टी को अपनी क्लाइंट बुक दिखाने की ज़रूरत नहीं है, ये तो बेवकूफ़ी हो गई, वो सामने वाले इंसान का दिमाग कमज़ोर है, हम ऐसा यहाँ पे बोल सकते हैं। बट ये छोटे छोटे कंपनीज को ये दिखाना पड़ता है, देखो हमारे क्लाइंट देखिए कितने बड़े बड़े और शानदार है करके। तो ये चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे आनी चाहिए। देन रिसेंटली अगर हम लोग बात करें तो अच्छी तेज़ी क्यों है, क्योंकि ऑब्वियसली अलग अलग प्रोजेक्ट्स मिलते रहते हैं, तो इनको रोड प्रोजेक्ट यहाँ पे मिल चुका है महाराष्ट्र में, तो इसी चीज़ के चलते अच्छी खासी तेज़ी हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रही है।
देन ऐसे अगर हम लोग इनके जो प्रोजेक्ट्स हैं इनको अगर हम लोग एक्यूमुलेट कर ले तो इनकी ऑर्डर बुक हम लोग को काफ़ी हेल्दी बनते हुए देखने को मिल चुके हैं, लगभग साढ़े बारह हज़ार करोड़ की। सो डेफिनेटली लगातार ऑर्डर भी इनको स्ट्रांग होते ही यहाँ पे जारी है, तो एक अच्छा इंडिकेशन हम लोग को देखने को मिल जाता है। मतलब ये क्या है, ऑर्डर बुक इनका रेवेन्यू हम लोग को भविष्य में देखने को मिल जाएगा, एक साथ नहीं होगा, यस पार्ट पार्ट पेमेंट में हम लोग को देखने को मिल जाता है। प्लस कंपनी के बैलेंस शीट की बात करें तो पहले 700 करोड़ के रिजर्व थे, फिर 900 करोड़, फिर 1200, फिर 1700, अभी 2200 करोड़ के रिजर्व से। नेक्स्ट बात करेंगे कर्जा, तो कंपनी के ऊपर कर्जा कभी कितना है अभी 150 करोड़, एक एक बार 60, 90, 150, फिर 200 था, फिर कम करके 150 तक लेके आए। एंड शॉर्ट टर्म बोरिंग कितना है 300 के आसपास हम लोग को एस टी बी देखने को यहाँ पे मिल रहा है। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट 200 सीआर के आसपास देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो ऑब्वियसली एक छोटे साइज की कंपनी है, उसी प्रकार से बैलेंस शीट भी नजर यहाँ पे आ रही है। मार्केट कैप की बात करें दस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप अभी रफली देखने को यहाँ पे मिल रहा है। रिटर्न ऑन इक्विटी कैपिटल ये तो भाई भागने के बाद तो इंप्रूव हो ही जाती है, इसके ऊपर मैं ज़्यादा फोकस नहीं रखता हूँ। देन अगर आप चेक करोगे infrastructure में ये कंपनी आती है कंस्ट्रक्शन के सेगमेंट में, तो सिक्स पोजीशन पे फिलहाल तो ये कंपनी देखने को यहाँ पे मिल रही है। रिसेंटली कंपनी ने क्वार्टर के नंबर भी दिखाए थे, ठीक ही नंबर थे, बट अभी ये जो कॉन्ट्रैक्ट्स इनको मिले हैं इस चीज़ के चलते अच्छी हम लोग को तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो अगर हम लोग चेक भी करेंगे यहाँ पे क्वार्टरली नंबर्स, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कंपनी का सेल्स कितना था दिसंबर और मार्च का 1300 के 1700, ऑपरेटिंग प्रॉफिट 228 से ट्रिपल थ्री चला गया। एंड उसी के साथ साथ नेट प्रॉफिट भी कंपनी का 102 से कितना हो गया 190 हो गया। तो ईपीएस भी कितना था 15 का ईपीएस 29 तक हम लोग को जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा था। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस hg infra ने यहाँ पे दिखाया है। देन अगर हम लोग बात करेंगे थोड़ा सा और यहाँ पे नीचे आएंगे तो कंपनी का ओवरऑल पीएनएल बारह बारह मंथ का डेटा, तो 30 करोड़, 50 करोड़, 80, 127 करोड़ कमाते कमाते कंपनी अभी 300, 400, 500 करोड़ तक जाते हुए देखने को मिल चुकी है। सो ईपीएस देखिए, अर्निंग्स देखिए 82 तक आ गया है, जो कि एक बार 16 का था तो 16 मल्टीप्लाई बाय 5 80 तक आ जाता है। तो आप देख सकते हैं 5 गुना अर्निंग्स में हम लोग को जंप देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो, उसी के साथ साथ अगर हम लोग नीचे यहाँ पे आ जाएंगे, शेयर होल्डिंग पैटर्न इनका काफ़ी तगड़ा है, मतलब प्रमोटर की होल्डिंग ज़्यादा है 75%, बचा कितना 25%, उसमें से एफ I S ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है, केवल डेढ़ परसेंट है, बट डी एस इंटरेस्टेड है साढ़े बारह परसेंट। एंड पब्लिक की बात करें तो ग्यारह सवा ग्यारह परसेंट की होल्डिंग नज़र यहाँ पे आ रही है। ऑब्वियसली अभी पब्लिक को अभी ज़्यादा इसमें रुचि नज़र यहाँ पे आएगी because अभी stock टॉप लेवल पे यहाँ पे जा चुका है। सो तेज़ी देखकर मन बना लेते हैं, मन परिवर्तन यहाँ पे हो जाता है, ठीक है। तो इससे तो कुछ होना जाना यहाँ पे है नहीं, थोड़ा सा stock ऊपर से नीचे आ गया तो वापस आपको पता ही है फिर आ, बुरा लग जाता है कि अभी क्या करे करके फंस गए करके, तो कोई फंसा वैसा नहीं रहता है। ओवरऑल आपको बिजनेस को समझना है। सो आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश में इनका 21% का बिजनेस, झारखंड से 20%, राजस्थान से 11%, महाराष्ट्र 8, आंध्र प्रदेश से 8। मतलब हम कह सकते हैं खास करके जो नॉर्थ साइड का इंडिया देखने को मिल जाता है वहाँ पे इनका अच्छा खासा बिजनेस हम लोग को चलते हुए देखने को मिल जाता है। जो नॉर्थ साइड से बिलोंग करते हैं उन्होंने ज़रूर hg infra engineering के बारे में अच्छा खासा पढ़ा होगा, ठीक है। जो मिड, मिड साइड इंडिया की बात करें या फिर साउथ साइड इंडिया की बात करें, वहाँ पे शायद इससे काफ़ी लोगों ने hg infra engineering का नाम इतना शायद से सुना नहीं होगा। देन अगर हम बात करें तो इनके क्लाइंट्स जैसे कि देख सकते हैं 83% सरकारी है, प्राइवेट केवल 17% ही देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। मतलब क्या है कि सरकारी है भाई तो इलेक्शन के रिजल्ट का इंपैक्ट इनके ऊपर भी थोड़ा बहुत हम लोग को ज़रूर देखने को यहाँ पे मिल सकता है। सो एंड ऑर्डर बुक की अगर हम लोग बात करें हाईवेज के ओर से सिक्सटी एट परसेंट रहता है, रेलवे की ओर से भी इक्कीस परसेंट है, ठीक है। तो रेलवे से रिलेटेड भी अच्छी अच्छी खबरें आती हैं। अभी आर वी एन एल जैसे कि इनका क्लाइंट है, इंडियन रेलवे इनका क्लाइंट है, तो कुछ ना कुछ तो काम इनको भी हम लोगों को मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। सो डेफिनेटली इस कॉन्टेक्स्ट में आप इस कंपनी को क्या कर सकते हो, चाहो तो स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। अगेन कह रहा हूँ दोस्तों, कोई रिकमेंडेशन यहाँ पे नहीं होता है, ठीक है। शेयर भागता है तो काफ़ी लोगों को अच्छा लगता है, कभी ना कभी गिरावट भी होगी। अगर पाँच साल का डेटा देखोगे, एक झटके में नहीं भागा है। इसके पहले भी एकदम रॉकेट यहाँ पे बना था, काफ़ी लोगों ने खरीदा तो होगा ही, क्यों तेज़ी को देखकर। उसके बाद देखिए कितने समय तक एक एक डेढ़ डेढ़ साल stock यहाँ पे चला नहीं। इनफैक्ट इमीडिएटली करेक्शन दिखा देता है बड़े बड़े, क्योंकि बड़े प्लेयर्स को भी पता ही होता है ना कि गिरेगा तो तभी जाके रिटर्न स्टार डर जाएंगे, खास करके फोमो के चलते खरीदने वाले। एंड आप देख सकते हैं थर्टी परसेंट की गिरावट, फिर लंबी अवधि तक वो stock चलेगा ही नहीं। एंड उसके बाद जितने भी लोग बिना सोचे समझे खरीदते हैं वो निकल जाते हैं, एंड फिर stock आप देख सकते हैं वापस तेज़ी पकड़ लेता है। सो हर किसी stock में यही कहानी है। अच्छे stock की बात करें तो, तो प्रॉब्लम एक ही जगह पे आ जाती है जो मैंने काफ़ी बार आपको समझाया यहाँ पे। जिस दिन रिटेल इन्वेस्टर ने बिजनेस देखकर खरीदना स्टार्ट कर दिया, उस दिन वो शेयर मार्केट में जीत गए। जिस दिन उनका मन परिवर्तन होना स्टार्ट हो गया, भाई प्राइस अभी सौ का है, अभी दो हज़ार हो गया, चलो अभी खरीद लेते करके, कोई फ़ायदा नहीं भाई, वो दो हज़ार का उन्नीस सौ हो जाएगा तो वो क्विट कर लेंगे। सो आशा करता हूँ दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे यहाँ पे मैंने कवर कर लिए। वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।